पर्यावरण और गंगा के पती जागरुकता लाने के लिए यूपी सरकार आज से 31 जनवरी तक 5 दिवसी गंगा यात्रा शुरू कर रही है यात्रा में केंद सरकार के 8 मंतरियों के साथ ही जिलों के प्रभारी मंतरी भी शामिल होंगे मुख्यमंतरी योगी आदितनाथ और उत्राखंड के मुख्यमंतरी तिर्वेन सिंग रावत और केंद्रिय मंतरी संजीव बलियान बिजनौर में होंगे गंगा यात्रा दो रूट से निकाली जाएगी पहला बिजनौर से कानपूर तो दूसरा बलिया से कानपूर गंगा यात्रा के समापान 31 जनवरी को कानपूर में ही होगा इस कारेक्रम में मुख्यमंतरी योगी आदितनाथ केंद्रिय जल्शक्ती मंतरी गजेंद्र सिंग शेखावत और बीजेपी प्रदेश अध्यश्वतंतर देव सिंग मौजूद रहेंगे इसके साथ ही पांस दिन चलने वाली यात्रा में सभी 27 जिलो के प्रभारी मंतरी भी मौजूद रहेंगे पांच दिवसिये गंगा यात्रा का ये पुरा सिल्सिला जो आज शुरू होगा दो जगा से और इसके बाद बिजनौर और बलियां से शुरू होगा पर 31 जनवरी को गंगा यात्रा का समापन किया जाएगा लोगों में गंगा सफाई को लेकर जागुता फैलाने के लिए गंगा गंगा यातरा में उत्राखंड के सीम त्रिवेन सिंग रावाद भी शामिल होंगे योग्या अदितनात के साथ इस यातरा में शामिल होने के लिए वो बिजनवर पहुचेंगे आपको बता दे कि बिजनौर में गंगा के लिए जन जागरुता अभियान को लेकर ये पांच दिवसी यात्रा शुरू हो रही है तो आपको बताया दे कि यात्रा में शामीन हो लेकर उत्राखंड के मुख्यमंत्री भी पहुँचेंगे यहाँ पर बिजनौर में वो कुछी देर में पहुँचेंगे जहां से पांच दिवसिये गंगा यात्रा की शुरुवात होगी जो 31 जनवरी को समाप्त होगी सीएम योगी आधितनाथ और उत्राखंड के सीएम तरवेन सिंग रावत बिजनौर के गंगा में बिजनौर से गंगा यात्रा की शुरुवात करने जा रहे हैं दोनों सीम की सुरक्षा के लिए पानिंग में बोटर गोट के साथ ब्रोन से सुरक्षा के इंतजाम किये गया है। हमारे स्वयूगी रूहीतर पार्टी ने भी मौके पर जाकर तैयारियों का पूरा जाज़ा लिया है। गंगा को सुक्षो निर्मर बनाने के लिए उत्तर पदेश के मुखमंतरी योगी आदितनात और उत्तरा खंड के मुखमंतरी त्रिवेंद रावत गंगा यात्रा को हरी जंडी दिखा कर सुरुवात करेंगे। ये गंगा यात्रा दो चर्णों में सुरू हो रही है। विजनौर से कानपूर और वहीं बलिया से कानपूर ये गंगा यात्रा 31 जनवरी को कानपूर पहुच कर समात्त होगी। तो वहीं विजनौर के बैरास से मुखमंत्री योगी आदितनाथ गंगा यात्रा को हरी जंडी दिखा कर सुरुवात करेंगे हम आपको दिखाना चाहेंगे कि मुखमंत्री योगी आदितनाथ उस मन से पहले गंगा आरती करेंगे गंगा में जाकर इसके बाद वहां मंच पर पहुचकर वो यहां की जंता को संभोधित करेंगे गंगा किस तरीके से स्वख्श और निर्मल लहे जहां से भी जिन गाउं से भी गंगा होकर गुझर रही है वहां के लोगों को मेसेज दिया जाएगा कि गंगा को किस तरीके से स्वक्ष और निर्मल बनाय रखना है इस गंगा यात्रा को लेकर विज्णोर जिला प्रसासन द्वारा जहां 2000 से ज़्यादा पुलिस कर्मी को लगाया गया है सुरक्षा व्योस्ता की दिश्टी से तो वहीं डोन कैमरे की मदद से इस कायकर्म को सफल बनाने के लिए सुरक्षा व्योस्ता के कड़े इंतिजाम किये गए है रोहित त्रिपाठी आननाइन टीवी दिजिनौर रोहित त्रिपाठी हमारे साथ जोड़े इस पूरे मामले पर रोहित पूरे मामले के तयारिया जो है गंगा यात्रा को लेकर जो है जो पुलिस की व्योस्ता है साथी साथ जो है परेलमेटरी फोर्स लगाई गई है दूसरी बात है सुरक्षा व्योस्ता को लेकर जो है डोन कैमरे की मदद से पूरे जो ये प्रोग्राम गंगा वैराच पे हो रहा नज़ा रखी जा रही है कुल मिलाक अगर सुरक्षा विवस्ता के इंतिजाम किये जा तो सुरक्षा विवस्ता के पुखता इंतिजाम किये गये है आस्मान से लेकर जमीन से लेकर कहीं से भी कोई आदमी किसी भी तरह की अगर हरकत करता है तो उसको पुलिस के दौरा प्रद्रप्रदेश दोने जगे के सीमें इसके शुरुवात करेंगे अब इस एक मैं आपको बता दू जो है यह गंगा सुप्ष यात्रा जो है कुल मिलाकर गंगा को सुप्ष और निर्मल बनाए रखने के लिए जो है निकाली जा रही है जिसको दो चल्लों में बिजनौर से जो है मुखमंत्री योगी आदितनाद और बल्या से जो है अनंदी बेन पटेल जो है इसकी सुरुवात कर रहे हैं और यह गंगा यात्रा 31 जन्वरी को कानपूर में समाप्थ होगी और साथी साथ इस यात्रा के दौरान कम से कम 1100 गाउं जो लगभग पढ़ेंगे और साथी साथ 21 नगर पालिकाएं हैं और इसको लेकर जो है जो गाउं जुड़े हुए हैं गंगा से या जो सहरी इलाके जुड़े हुए हैं आम जन्दा के बीच में लोगों को जागभूरू करना की गंगा उतके सरीके सर्षक्स और निर्मल बनाये रखना है इसके लिए गंगा यात्रा की पास दिन से लगाता ताथ त्यारी करे आ रही थी और आज इसकी सुरुआत हरी जिनली दिखा कर मुखमंत्री योगी यादिनाज भी नोर से और उत्रा खंके त्रिवेन भावत मुखमंत्री भी इसमें सामिल लहेंगे आवि सेलistling आवि सेल Czyli रोहित तो इसके मुख्य पढाओ कौन से रहेंगा गंगा यातरा पास दिन की रहेगी तो पास दिन से होते हैज़ा अभी आपने बताया कि कई गाउंगों से उकर खुज रहेगी तो गंगा यातरा कि जो मुखे पड़ाओं है जहां आकरशन का केंदर रहेगा कौन-कौन से रहेंगे अभी सिर्फ मैं आपको बता जू जो है ये गंगा यातरा बिजनौर से सुरू होकर जो है हसनापूर होते हुए बुलन शाहर होते हुए कानपूर पहुचनी है इसके जो मुखपराओं से जहां पर कहा जरा था कि मुखमंतरी हसनापूर में रुकेंगे लेकिन मुकमंत्री बिजनौर से बाईकार क्योंकि पारी कम होने के कारण बोर्ट से ना जाकर बाईकार बैराज पहुचकर पहुचकर पहले गंगा पूजन करेंगे इसके बार लोगों को समोधन करने के बार करीब देड़ बजे के लगभग बाईकार रामराज के निकलेंगे और य पर लोड़ जाएंगे लखनौ के लिए बाद में कथिस तारिक को जब यात्रा दोनों यात्राइं कानपूर पहुचेंगी तो वहां पर इसका भव शौगत होगा उसमें जो है अमिस्वा होंगे मुख मंत्री योगी आदित नाद उत्रा घंड के वह आनंदी पटेल इस तरी